रादे रादे दोस्तों हमारे यूटूब चैनल सरमंगल में आपका हार्दिक स्वागत है अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे आज ही सब्सक्राइब कर लें जिससे नई नई वीडियोस के माध्यम से हम आप तक जानकारी जनमाष्टमी के योग में हनुमान जी के उपाय करने से देवी देवताओं की क्रिपा अवश्य प्राप्त होती है मंगलवार को हनुमान जी की विशेश पूजा की जाती है हनुमान जी शिरी राम जी के परम भक्त है श्री कृष्ण जी और शिरी राम जी दोनों ही भगव विष्णु जी के अवतार हैं इसी कारण जन्माश्टमी पर हनुमान जी के उपाय करने से श्री कृष्ण जी की कृपा प्राप्त होती है उपाय नमबर एक हनुमान जी के सामने चो मुखा दिपक जलाएं और इस मंत्र का 108 बात जाब करें ओम राम दूताए नमा ओम राम दूताए नमा नमबर दो जन्माश्टमी के दिन हनुमान जी के मंदिर में चंडे का दान करें नमबर तीन, जनमाश्टमी की रात को हनमान जी के मंदिर में एक नारियन लेकर जाएं और स्वेंप पर साथ बार वार लें और बाद में इसे हनमान जी के चरणों में फोर दें 5. आप पिपल के 11 पत्ते ले लें और उन पत्तों पर श्री राम का नाम लिखें और माला बनाकर हनुमान जी को चड़ाएं यदि आपको हमारी जानकारी पसंद आये तो प्लीज इसे लाइक करें और शेयर भी करें धन्यवाद